इस वीडियो में आपके साथ इंपॉर्टेंट अपडेट्स शेयर कर रही हूँ। स्मॉल TAXPAYERS के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट आया है जो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। पहले हम बात करते हैं GST की। GST के अंदर बहुत ही इम्पोर्टेंट जो अपडेट है कि many taxpayers approach the cost courts questioning the ITC denial. तो काफ़ी सारे TAXPAYERS हैं जिन्होंने कोर्ट में पिटीशन लगाई है कि क्यों उनका आईटीसी उन्हें नहीं मिल रहा, यानी कि क्यों उनका आईटीसी उन्हें डिनाई किया जा रहा है डिपार्टमेंट के द्वारा। आईटीसी डिनायल मेनली किस वजह से किया जा रहा है? Mainly on buyer and seller mismatch, ठीक है, and non filing of GST returns. तो बेसिकली जो आईटीसी है वो आपका क्यों डिनाई किया जाता है, जो इसका मेन रीज़न रहता है वो रहता है आपका मिसमैच, बायर और सेलर का मिसमैच, कि सेलर ने जो आईटीसी है वो कम दिखाया हुआ है या अपनी GSTR 3 भी फाइल नहीं की, GSTR 1 फाइल नहीं की, जिस वजह से जो बायर है उसका आईटीसी रोक दिया जाता है डिपार्टमेंट के द्वारा। TAXPAYERS ने हाई कोर्ट के अंदर पिटीशन लगाई है कि उनका जो आईटीसी ब्लॉक किया गया है वो जल्दी से जल्दी रिलीज़ किया जाए। ये जो अभी फिगर्स यहाँ पे दिखाई गई हैं कि 14,000 करोड़ आईटीसी ऑफ 66,000 TAXPAYERS का ब्लॉक किया गया है अक्टूबर 12 को। फाइनेंस मिनिस्टर ने इसका खुद संज्ञान लिया है इन रिट पिटीशंस का and CBIC holds discussion, CBIC के साथ इसकी डिस्कशन चल रही है। GST काउंसिल में mull the easing hardship on ITC credit blockage in the upcoming meeting. तो अभी GST काउंसिल की मीटिंग होने वाली है जो कि एक्सपेक्टेड है दिसंबर में हो सकती है। तो उसके अंदर ये जो इम्पोर्टेंट जो भी प्रॉब्लम है GST के अंदर, इसको लेकर के चर्चा करने के लिए यहाँ पे बोला गया है। आप सभी इस चीज़ से I hope कि एग्री करते होंगे। यहाँ जो ये पॉइंट रहते हैं मिसमैच की, जिसकी वजह से जो बायर है उसको आईटीसी क्लेम करने में बड़ी दिक्कत रहती है, इसका कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकल करके आना चाहिए आने वाली GST काउंसिल मीटिंग के अंदर। तो चलिए, ये तो GST की एक छोटी सी न्यूज़ थी। अब हम बात कर लेते हैं स्मॉल TAXPAYERS के लिए। तो कुछ समय पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट भी आया था उद्यम रजिस्ट्रेशन से जुड़ा कि उद्यम रजिस्ट्रेशन के अंदर अब ट्रेडर्स अगर आप हैं तो भी आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो ट्रेडिंग ऑप्शन को यहाँ पर इनेबल कर दिया गया है। तो ये मैंने आपके सामने ओपन किया हुआ है रजिस्ट्रेशन फॉर्म और इसके अंदर आप देख सकते हैं पॉइंट नंबर 17 जो मेजर एक्टिविटीज़ ऑफ यूनिट्स हैं।
उसमें नॉन ट्रेडिंग एंड ट्रेडिंग का जो ऑप्शन है उसको इनेबल कर दिया गया है। तो ये इम्पॉर्टेंट अपडेट हो सकता है स्मॉल TAXPAYERS के लिए कि ट्रेडर्स भी अब रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, ऑप्शन इनेबल हो गया है। तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching और अपना सपोर्ट ज़रूर दिखाइएगा ताकि आने वाली GST काउंसिल मीटिंग के अंदर ये जो बहुत ही बड़ी समस्या है GST के अंदर आईटीसी डिनाइल की, इस पर कोई सोल्यूशन निकल करके आ सके।